कुछ मैचेस ऐसे होते हैं जिसके बाद आपको सोचने पे मजबूर होना पड़ता है कि आपने इस क्लब को सपोर्ट करना शुरू किस वजह से किया था। And back in 2005 when I started supporting United, when I started watching their games, तब मुझे एक चीज़ की कमी कभी नहीं दिखती थी, एंड that was character. और आप जितनी भी डिफीट्स उठाकर देखोगे ना अभी रिसेंट टाइम्स में, और सिर्फ एरिक टेन हैग के टेन्योर के बीच में नहीं, उससे पहले भी अगर आप देखोगे, कैरेक्टर है ही नहीं इस टीम के अंदर। On the same day, Vespers made a comeback after going one nil down, where Liverpool made a comeback after going one nil down, where Man City made a comeback after going one nil down, and forget about every other team, where Aston Villa made a comeback after going one nil down, Manchester United at their own home turf, at their fortress, the so-called fortress जिसको आप बोल रहे थे इतने दिन से, against a B side of Brighton got defeated 3-1। और उसमें से भी वो जो गोल आया ना, वो गोल आपके rashford या वो गोल आपके bruno fernandes या वो गोल आपका किसी और प्लेयर ने नहीं, आपके एक अकेडमी ग्रेजुएट ने आकर स्कोर किया है। This, this is the reality of Manchester United, and people have every right to troll us. If a City fan comes up with a slang कि भाई नहीं यार, this club is dead and dusted, you know, just, just, uh, cry about your history and everything, तो वो बिल्कुल ठीक है। अगर एक लिवरपूल फैन आके बोल रहा है that you don't belong in the top six, you don't belong in the top six conversation, it is a fact, it, this is a reality and I am not even kidding. ये कोई मैं रेज करते में नहीं बोल रहा आपको, this is the current situation of Manchester United. Now अब मेरे पास दो रास्ते हैं, या तो मैं ten hag को the so called आपके जो प्रिटेंशियस manchester united फैंस हैं उनकी तरह करना शुरू कर दूं कि अरे नहीं भाई sack him, he is not good enough. और एक रास्ता ये कि मैं चुपचाप भाई अब सीज़न खत्म होने का वेट करूं, जैसा जहां जो करे उसको करने दूं, एटलीस्ट ये सीज़न के बीच में मैं ये ना बोलूं कि सेक कर दो, क्योंकि देखो अगर सेक करना डिसीजन होता इस फुटबॉल क्लब के लिए तो पिछले पांच मैनेजर्स, जो चार मैनेजर्स हमने सेक किए हैं उसके बाद अभी तक हालत बदल चुकी होती। हमने डेविड मॉइस को सेक किया, हम लुई वैन गाल को लेकर आए, हमने लुई वैन गाल को एफए कप जीतने के बाद सेक किया, then हमने जोसे मोरिन्हो को अपॉइंट किया, हमने प्लेयर्स के चलते उसको सेक किया, उसके बाद हमने ओले गुनार सोल्शायर को अपॉइंट किया, हमने बाद में उसको सेक किया। तो भाई this is a vicious cycle और हम इस विशियस साइकिल में फंसे हुए हैं और इसमें ten hag अकेला कुछ कर नहीं लेगा। There are players, the so-called 5 times Champions League winner Casemiro, last year he was the main man and इस साल he is becoming the main man कि why United are not performing so well. आप देखो कल की performance, people will start throwing tantrums कि भाई अरे टीम सिलेक्शन क्या था, मैकटोमिने की कैसे जगह बनती है। The same McTominay has scored goals in the international break for Scotland और यहाँ पर कल मैकटोमिने से जो उम्मीद थी उसने वो करके दिया। टीम सिलेक्शन की बात आएगी, अब ऑब्वियस सी बात है सबको एक सवाल खड़ा करेगा कि भाई जब आपके पास एंट्री नहीं है, सेंचुरी नहीं, तो आपने क्यों फिर यहाँ पर फकुंदो पलिस्ट्री को स्टार्ट नहीं दिया।
सीधी साफ बात यह है भाई, आपको पता था BRIGHTON आपको कितना प्रेस करने वाली है, आपकी मिडफील्ड है कमजोर, casemiro सेम लेवल परफॉर्म नहीं कर रहा, एरिक्सन के पास वो स्टेमिना नहीं है कि वो 90 मिनट तक सर्वाइव कर जाए इतनी हैवी प्रेस के सामने। एंड ऑल्सो यहाँ पर आपको ये पता था क्योंकि आपने कल यहाँ पर डिएगो डेलो को स्टार्ट दिया था, क्योंकि आप डायमंड मिडफील्ड के साथ गए थे, तो आपको स्कॉट मैकटोमिने को खिलाना था। अब वैन बिसाका जब होता तो सिचुएशन अलग होती। हमने इतना स्पेस दिया ना कल ऑपरेट करने के लिए। शुरू के 20 मिनट it looked like कि अरे भाई यूनाइटेड का सीजन शुरू हो चुका है। एंड लिटरली मैंने ये चीज़ कल ट्विटर पे पोस्ट भी की थी, ट्वीट डाला था कि आज से हमारा एक्चुअल सीजन शुरू होगा, क्योंकि इंटरनेशनल ब्रेक से पहले जो हुआ वो सब अब बीत चुका है। यहाँ से एक फ्रेश स्टार्ट है, आपको नवंबर तक बिल्कुल फोकस्ड होकर खेलना है और उसके बाद जो होगा वो देखा जाएगा। बट आपको पता था भाई अगला गेम आपका बायर्न के अगेंस्ट है। If the B team of Brighton is scoring 3 goals against you on your own home turf, then imagine what Bayern Munich will do to you. They'll just rip us apart. और ये कल जो हमने मैच में देखा है ना, Bruno was playing as a right centre back, Bruno was playing as a left centre back, Bruno was playing as a centre back. इसको कैसे जस्टिफाई करूं मैं? मैं ten hag को हर एक चीज़ के लिए डिफेंड करने को तैयार हूं और मैं उन फैंस में से नहीं हूं कि भाई यहाँ पर हम मैच हार गए तो मैं ten hag को सैक करने की डिमांड करने लगूं। भाई this is the same guy जिसने लास्ट ईयर हमें अच्छे से you know season खत्म करवा के दिया था। बट पॉइंट ये है कि आपके टाइमिंग ऑफ सब्सटीट्यूशन प्लस आपके सब्सटीट्यूशंस के जो नेम है वो क्या आ रहे हैं। आप मार्कस rashford को पिछले एक साल से ट्रेन कर रहे हो and the guy has developed nothing in his game play in terms of creating chances. वो बंदा बस एक ही चीज करता है, ही कैरी द बॉल, जाकर पावर शॉट हिट करेगा एंड या तो नेट हिट करेगा या गोलकीपर में मार देगा या फिर सिक्सर मार देगा। On 3 occasions Rasmus Hojlund was open and he should have squared it to Rasmus Hojlund, but बंदा इतना सेल्फिश है कि उस बंदे ने नहीं डाला लो क्रॉस। ठीक है, बात जब आती है शॉर्ट स्टॉपिंग की, अब देखो यार, आप अगर आप बार बार डेविड डिया का नाम लेकर आना चाहते हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। डेविड डिया को हमने सेम चीज़ के लिए क्रिटिसाइज किया था उसकी बॉल प्लेइंग एबिलिटी के लिए, और ऐसा नहीं कि डेविड डिया ने शॉर्ट स्टॉपिंग पे गलती नहीं की, बट आंद्रे onana ने जो घटिया लेवल ऑफ शॉर्ट स्टॉपिंग हमें कल दिखाई है, इवन अगर आप बोलो, अगर आप स्पर्स वाले गेम की बात करो या फिर आप आर्सेनल वाले गेम की बात करो, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि अरे यार वो शॉट्स रोकने लायक थे नहीं, बट एक एफर्ट की बात होती है। लास्ट गोल जो हमने थर्ड गोल कंसीड किया ना, चलते फिरते यहाँ पर वो गोल स्कोर करके चले गए। आप मतलब आप बीट हो रहे हो, आप एफर्ट तक नहीं डाल रहे हो, यहाँ पर आपका हाथ तक नहीं लग रहा है। तीसरे गोल पर आप फुल स्ट्रेच पर थे, आपका हाथ लगा, the ball still went in. यहाँ पर शॉर्ट स्टॉपिंग के लिए आपको लाया गया है। एक गोलकीपर का काम, जैसे मैंने बोला था, एक गोलकीपर का काम मॉडर्न डे में सिर्फ शॉर्ट स्टॉपिंग करना नहीं है, बॉल प्लेइंग एबिलिटी भी होनी चाहिए। डेविड डिया के केस में, onana के केस में वो बॉल प्लेइंग एबिलिटी तो कूट कूट के भरी हुई है, बेहतरीन पासेस निकाले हैं, लेकिन शॉर्ट स्टॉपिंग का क्या करें यार। आपने जितने शॉट्स फेस किए उसमें से आपने सिर्फ 2 या 3 सेव किए और आपने सारे गोल कंसीड कर लिए।
अब स्कोर लाइन चाहे थ्री वन होती, चाहे फोर वन होती, या फोर नील होती, फाइव नील होती, फर्क कुछ नहीं पड़ता था क्योंकि कपड़े हमारे उतर चुके थे, हम चौराहे पे नंगे खड़े थे। और यहाँ पर प्रीमियर लीग का एक ऐसा गेम वीक जहाँ पर आपका हर एक राइवल कम बैक करके जीत रहा है, उसी सेम गेम वीक में आप यहाँ पर ये चीज़ बोल रहे हो कि भाई नहीं हमसे तो नहीं हो पाया क्योंकि हमारे पास प्लेयर्स नहीं है। यहाँ पर देखो ग्लेजर्स को ब्लेम करना, बाकी चीज़ों को वो करना बहुत आसान है। जो गिवन सेट ऑफ प्लेयर्स थे आपके पास कल प्लेइंग इलेवन में, उस प्ले, उस प्लेइंग इलेवन से आप BRIGHTON की टीम को हराना, मतलब हराना चाहिए था आपको। आपके पास rashford था, रैसमस hojlund था, bruno fernandes था, casemiro था, एरिक्सन था, और क्या क्वालिटी चाहिए आपको अप फ्रंट चांसेस क्रिएट करने के लिए या चांसेस बरी करने के लिए। बट आपका जो सेम ओल्ड पैटर्न चला आ रहा है कि आप यहाँ पर एक बार गोल कंसीड किए आपके शोल्डर्स ड्रॉप हो जाते हैं। बीस मिनट तक जब तक गोल कंसीड नहीं किया था तब तक एवरी वन वाज लाइक कि भाई नहीं आज तो फोड़ देंगे, हर चांस पे उम्मीद लग रही थी कि भाई गोल हो जाएगा। And once you went down, उसके बाद आपने क्या किया, आपने शोल्डर्स ड्रॉप कर दिया, आप वहां से बिल्कुल एक्सपोज होना शुरू हो गए, there was no rhythm, फिर वापस से लॉन्ग बॉल पे खेलना शुरू हो गया। And that's where in game management of the manager comes into play. आपने कल देखा भाई लिवरपूल लुक्ड वेरी टायर्ड, उन्होंने मैकेलिस्टर वगैरह को सेकंड हाफ शुरू होते ही बेंच किया, कोडी गैक्पो ने गोल स्कोर किया, उन्होंने उसको बेंच पर डाल दिया उसके बाद, और फिर उन्होंने पूरी टीम का जो पूरा स्ट्रक्चर था वो चेंज कर दिया, जबकि वो गेम में कम बैक कर चुके थे। यूनाइटेड इवन आफ्टर नोइंग कि भाई हम यहाँ पर लैक कर रहे हैं, हम ट्रेल कर रहे हैं, हमें बहुत सारे चेंजेस करने चाहिए, उनकी तरफ से हमें कुछ देखने को नहीं मिला। एंड that's when भाई questions needs to be asked for Erik, from Erik ten Hag कि आपने मार्कस rashford को जब इतना खराब परफॉर्म करते देखा तो why Rasmus Hojlund was been substituted and not Marcus Rashford, why Anthony Martial was been brought on and not Alejandro Garnacho in place of आपके मार्कस rashford. जब तक रैसमस hojlund पिच के ऊपर था तब तक हमारे पास एक, एक फिजिकल प्रेजेंस थी फाइनल थर्ड में, and yes he was troubling the Brighton defence. लेकिन आपने क्या देखा, क्या मार्शल के आने के बाद हमने कुछ प्रोड्यूस किया क्या? और चलो ठीक है, मार्शल को आप लेकर आना भी चाहते थे, बट आपने रैसमस hojlund को क्यों निकाला? व्हेन, मतलब when you are in the desperate need to score goals, you are taking out your attacking players, up, up aerial threat, और एक ऐसा प्लेयर जो कि शार्प लग रहा था फाइनल थर्ड में, and you are bringing a dead ass player like Anthony Martial. That's where the mentality comes into play. देखो डिफेंड करने की बात आएगी, I will always defend Erik ten Hag, I will always defend my club, but this club is no longer a top club. This, this club doesn't belong in the top club conversation. As of now, we don't have that standard. इतने साल जब आर्सेनल नहीं कर रही थी ना, तो आर्सेनल को भी हम बहुत ही नीचे रख रहे थे टॉप क्लब्स के मुकाबले, और यहाँ पर सेम चीज़ अब यूनाइटेड कर रही है। आप बता दो कौन सा ऐसा प्लेयर जिससे आपको उम्मीद थी कल कि भाई चलो he will turn around the situation. Hannibal Mejbri आया पिच के ऊपर, सब्स्टिट्यूशन थोड़ा अजीब लगा, but an academy graduate taking, you know, taking more chances, taking more shots and being more responsible than the so-called superstars of this, uh, this team, Marcus Rashford and even देखो bruno fernandes को भी क्रिटिसाइज करना पड़ेगा। bruno fernandes पता नहीं कौन सा क्या मैनेजमेंट था, आप पीछे आकर खेल रहे हो भाई, आपको पता है कि when, when the team needs you, you, you must create chances. आप अभी पोर्चुगल के लिए इतनी अच्छी परफॉर्मेंसेस डिलीवर करके आ रहे हो। और ten hag का मुझे समझ नहीं आता भाई, हर बार जब भी बात आती है कि बॉल कौन कैरी करेगा या फिर कहाँ से हमें थोड़ा मोमेंटम गेन होना पड़ेगा, हर बार सेक्रीफाइस आपका ब्रूनो ही हो जाता है। हर मैच में आपको ब्रूनो पीछे खेलते दिखता है। और फिर होता क्या है कि ब्रूनो को सबसे ज़्यादा स्क्रूटनी मिलती है। और यहाँ पर आप देखो आपका एक एक सब्सटीट्यूशन का और सब्सटीट्यूशन की टाइमिंग इतनी वाहियात थी, इतनी खराब थी। कल अगर यही एस्तुपिनान और सॉली मार्च होते तो score line could have been six nil और सेवन नील, हम गोल स्कोर भी नहीं कर पाते। देखो because that goal came out of nowhere. हमने भी, उन्होंने against the run of play पहला गोल मारा, हमने भी against the run of play goal मार दिया आउट ऑफ नोवेयर। यहाँ पर Manchester United are going to get thrashed, we might be thrown out of the Champions League, we might finish at the bottom of the Champions League group stage अगर हम ऐसे ही खेले। और पीपल थिंकिंग that ना कोपनहेगन को तो हरा लेंगे, गैलाटासरे को होम पे हरा लेंगे। इकतीस गेम्स अनबीटन थे last year, that unbeaten run started after losing to Brighton on the opening match day, and last night that unbeaten run at Old Trafford ended against Brighton. पिछले चार प्रीमियर लीग गेम्स में फोर नील, टू वन जिसमें ओन गोल था, उसके बाद वन नील एंड then कल रात में थ्री वन। ये आपके रिजल्ट रहे हैं चार पिछले प्रीवियस मैचेस में ब्राइटन के अगेंस्ट प्रीमियर लीग के। और जो आप एफए कप का फिक्सचर जीते भी थे, उस फिक्सचर में भी आपका जो परफॉर्मेंस था वो कुछ इतना खास नहीं था। आपने पेनल्टीज में जाकर ब्राइटन को हराया। एंड ये सोचो कि यही डिजर्वी जिसके पास इतनी फंडिंग नहीं, जिसने काइसीदो बेच दिया, जिसने मैकेलिस्टर बेच दिया, जिसके पास इवान फर्गसन नहीं था, जिसके पास एस्तुपिनान नहीं था, जिसके पास सोली मार्च नहीं था, वो टीम आपको आपके होम पर आकर बुली करके जा रही है। आप इस चीज को, आप इस परफॉर्मेंस को आप डिफेंड नहीं कर सकते। एंड सिचुएशन ऐसी चलती रही। अभी जो कल रात में देखा ना कि भाई ओल्ड ट्रैफर्ड वॉज बूइंग, मैं ऑनेस्टली बताऊं, सोलशायर जब फाइव नील हारा था लिवरपूल के अगेंस्ट, तब बू, बूज मैंने सुने थे। और कल रात में आपने देखा वीवा रोनाल्डो के चैंट हो रहे थे। इट्स, इट्स मतलब मैं क्या बोलूं इस चीज पर, समझ नहीं आ रहा मुझे। Everyone is after Erik ten Hag, even our own you know so called fans are after Erik ten Hag. But आप मुझे ये बता दो, ten hag को सैक करके आप कौन सा मैनेजर लेकर आओगे जो सिचुएशन चेंज कर देगा? आप खुद बता दो मुझे, क्या आप ये जो प्रोसेस चलता आ रहा है ये एंड हो जाएगा? एंड ठीक है चलो मैं कह रहा हूँ कर दो ten hag को सैक, अभी कर दो टैग, अभी अभी कर दो उसको सैक। बायर्न म्यूनिख का मैच हारेंगे ना, उसके बाद ten hag को सैक करके नया मैनेजर ले आओ। नागल्समैन बोलोगे तुम, नागल्समैन ले आओ। जिडान बोलोगे, जिडान ले आओ। पहले तो जिडान आएगा नहीं, because Zidane ने पहले भी मना कर दिया था क्योंकि वो इतने टॉक्सिक एनवायरनमेंट में काम नहीं करना चाहता। आप नागल्समैन लेकर आओगे, नागल्समैन एक साल पूरा नहीं टिक पाएगा। जो ten hag ने टिका लिया ना, नागल्समैन नहीं टिक पाएगा, क्योंकि नागल्समैन तो और अडियल मैनेजर है। नागल्समैन, और यहाँ पर अगर आप देखो तो नागल्समैन के पास तो अपने पास कुछ क्वेश्चन भी नहीं है प्रूव करने को। ऑल्सो अगर आप ले भी आओगे तो ये जो बिग ईगो वाले प्लेयर्स हैं वो नागल्समैन के सामने अपना ईगो नहीं दिखाएंगे क्या?
But एक चीज़ मैं बोलूँ, ten hag को बहुत कुछ चेंज करना है। He is being too stubborn, वो अपने आगे किसी की नहीं सुन रहा। The timing of substitution, the style of play, अभी तक हमारी कोई आइडेंटिटी नहीं बन पाई है। Brighton have got an identity without their first team players, and हमारे पास हमारे मेन प्लेयर्स भी हैं, उनके बाद भी हमारे पास कोई आइडेंटिटी नहीं है। Question needs to be asked, but अगर आप ये चाहते हो या अगर आप ये सोच रहे हो कि ten hag को सेक करके यूनाइटेड का जो एक लॉस्ट मोमेंटम है वो वापस हासिल हो जाएगा, वो नहीं होने वाला। This club deserves to be in that position we are which we are in right now, and nothing will will change ever जब तक हम यहाँ पर टॉप हायरार्की को चेंज नहीं करते और जब तक हम इन प्लेयर्स को नहीं चेंज करते। मैंने बोला था <laughs> लास्ट ईयर, तब बहुत सारे लोगों ने मुझे गाली दी कि I don't see Marcus Rashford leading the line from for Manchester United, I don't see him as a world class player, and everyone was like you know you are being too biased, तुझे पसंद नहीं है तो इसलिए अपने एजेंडाज रन करता है। Every fucking time when the team needs him to step up, every fucking time when the team needs him to play in a bit more intelligent manner, he always disappoints, and that is his usual usual self. वो कोई नया नहीं देख रहे हम, ये इतने साल से मैं देखता ही आ रहा हूँ। One good season, then the alternate season में आकर वापस से। तो देखो यार, मैं पता है मैं एक घंटे यहाँ पर लाइव स्ट्रीम करके रेज कर सकता हूँ, बहुत कुछ है बोलने को, मैं बोल सकता हूँ, बहुत कुछ है, बहुत सारी चीज़ें हैं डिस्कस करने को, वो मैं कर सकता हूँ। बट यार ऑनेस्टली फुट, फुटबॉल देखने का यार मन नहीं करता, मैं सही बताऊँ तो। मैं इतना मतलब आज रोने वाली हालत होगी ना मेरी। आप इस क्लब को डेली बैठकर डिफेंड करते हो और इस, इस क्लब के प्लेयर्स आपको डिफेंड करने का एक मतलब एक, एक वो नहीं देते यार कि कोई लॉजिक सेंस दें आपको कि आप किस बेसिस पर इनको डिफेंड कर पाओगे। ना प्लेयर दे रहा है और अभी तो मैनेजर भी नहीं दे रहा। द पता है चेल्सी की जो हालत है, चेल्सी की हालत पिछले एक साल से है। मैं ये पिछले दस साल से ग्यारह साल से देखता रहा हूँ अपने क्लब के बारे में। एंड ऑनेस्टली मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो भी नया फैन यूनाइटेड को फॉलो करना शुरू कर रहा है, please do not support Manchester United. बहुत बड़ी गलती करोगे आप। We are not in a position जहां पर हम नया फैन बेस ऐड करें और फिर उसके साथ यहाँ पर बैठकर हम एक मतलब बहुत गलत हरकत कर दें, क्योंकि जो भी नया फैन फुटबॉल देखना शुरू करता है वो चाहता है कि उसकी टीम जीते, उसको थोड़ा सा अगर उसकी पर्सनल लाइफ में दिक्कतें चल रही हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा उसको कॉन्फिडेंस मिल जाए, कुछ कुछ थोड़ा एंटरटेनमेंट मिले। United is only going to give you pain, so please do not, do not support Manchester United. It's a humble request.